मेरे प्रियों दोस्तों आप सब को प्रभु के बचन से आज सीखेंगे तो मेरे प्रियों आज का विशय हैं मसीही जवान भाई बहनों के लिए पांच चितावनिया जी मेरे प्रियों आज हम सब को सिखना है परमिश्वर के बचन से कि परमिश्वर का बचन हम सब को पांच है जे मुख्य चितावनिया क्या देता है सच में अगर हम परमिश्वर के बचन से अपने जीवन को चलाते हैं तो हमारा जीवन है जे परमिश्वर की इच्छा से चलता है और वो प्रिशन होकर के बहुत सी आसी सुको दिता है जो हम सब अपने जीवन में अनुभाव करते हैं तो मेरे प्रियों दोस्तों आज आप इसे वीडियो को पुरा देखेंगे और अंतक देखेंगे ताकि आप है जी समझ पाएंगे कि वो कौन से पांच है जो चेतावनिया है जो हम सब मसीही भाई बहनों को लिए वो विशेश करके जवानों के लिए वो जानना जरूरी है कि पांच नकि अरूरीं चैतावनियां मेरे प्रियों दोस्तों हम आगे को देर ना करते हुए आज के दौर में हम देखते हैं कि ज़्यादा तर लोग जब ज्यादा आफ्षिशित हो जाते हैं, ज्यादा धन दवलत उनके पास हो जाता है, तो पड़मेश्वर के पिछे जाना छोड़ देते हैं और अपनी मनमानी और अपनी स्विच्छा के लिजार वो आगे बहना शुरू करते हैं। तो मेरे प्रियों हमेशा याद रखें कि पड़मेश्वर पिता हम सब को है जे हर समय है जे वो देखता है। बहुत है जे आशीशित होंगे, तो मेरे प्रियों हम बचन से देखते हैं कि एसो मसी ने क्या कहा, मति अध्याई 16 के 26 पद में प्रवीशु ने कहा, यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्ट करे और अपने प्रान को हानी उठाए तो उसे क्या लाभ होगा, या मनुष्य जगत को प्राप्ट करें, यानि संसार में इतना ऐसो अराम अतना धाउन दौलत उसके पास हो जाए और वो परमिश्वर के राज्य में नहीं पहुँच पाए, प्रभू के पास उन नहीं पहुँच पाए, श्वर्ग अस्थान में नहीं जा पाए, तो उसे क्या लाभ को देगा तो क्या दे सकता है मेरे प्रियों दोस्तों मैं दुसरा पॉइंट को लिया हूं और दुसरा पॉइंट है आत्मिक दोस्तों के साथ संगती करें जी मेरे प्रियों दोस्तों आत्मिक यानि जो आत्मा के चलाए प्रभु के संगती में चलते ही उन लोगों को बीच मे ये उन लोगों को साथ में संगती करने के लिए बाइबल भी करती है तो हम लोग निकालेंगे पहला कुरंतियों 15 ध्याई के 33 में कहता है कि धो खाना खाना बोड़ी संगती अच्छे चरित्र को विगार देती है जी मेरे प्रियों बहुत से ऐसे हैं भाइबान है जो संसारिक लोगों के वैसे लोगों को संगती करते हैं जो लोगों है जी हमेशा बुराय किसी के साथ करते हैं और बुराय में हमेशा परेवरते हैं हमेशा बुराय ही सोते हैं बुराय उनके मुक से और उनके कामों में हमेशा जलगता है और उन लोगों के साथ में देखेंगे कि जो अच्छे भी ब्यक्ति हैं वो भी बिगर जाते हैं लेकिन मेरे प्रियों दोस्तों हम निती बचन 13 के 20 में देखते हैं कि बचन कहता है बुद्धिमानों की संगती करता तो बुद्धिमान हो जाएगा प्रन्तों मुर्खों का साथ ही नस्ट हो जाएगा जी हां मेरे प्रियों सो यहां पर बचन अस्वस्ट करता है कि हमें बुद्धीमानी के संगती करना चाहिए, हर एक जवान भाई बहनों को, मस्री भाई बहनों को हमेशा है जे उन लोगों को साथ है जे संगती करना चाहिए, जो है जे प्रभू के बचन में और आत्मिक्ता में आगे बरते हैं, और जो पुराई के हमेशा साथ चलता है वो है जे नास एक दिन हो जाता है तो मेरे प्रियों हम तिसरा पॉइंट को देखते हैं तिसरा पॉइंट है जवानी के अविलासाओं से भाग यानि दूर रहो जी मेरे प्रियों दोस्तों बहुत ये इंपोर्टेट हम सब के जीवन में है जो विशेश करके यूथ है जो जवान है मसीह भाई बहन उन सब के लिए ये मैसेज बहुत जरूरी है हम लोग देखते हैं दुसरा तेमोतिस दो के 22 में करता है जवानी के अविलासाओं से भाग है और जो सुद्ध मन से प्रभू का नाम लेते हैं उनके साथ धर्म और विश्वास और प्रेम और मेन मिलाब का पिछा कर जी मेरे प्रियों यहां पर बाइबल करती है कि हमें परमिश्वर के डर्भाय में हमेशा ऐसे चलना है और धर्म और विश्वास के साथ प्रेम के साथ मेन मिलाब का पिछा करना है और हमें जमानी के अविलासा से भागना है जैसे कि हम बाइबल में बहुत सी हम कहानी को देखते हैं गहानी देखते हैं कि ये जब वहां पे जिसके यहां वो राते थे और उनकी पत्नी है ज़िशुप को पाप में गिरानी के लिए उसके साथ संबंद बनाने के लिए उनको जब पकरा तो ँन्होंने झचोर करके भागा उन्होंने उस बुराई की रास्ता को उस पाप को बेविचार को उन्होंने नहीं चुना उन्होंने परमिश्वर की डर भैमोनोंने जाना यह बहुत बड़ा गुना है और उन्होंने भागा जैसा कि हम सिम्सोन के बारे में देखते हैं कि सिम्सोन एक बहुत बड़ा योधा था वो बीर था परमिश्वन ने इतना उसे बल्मान बनाया था कि उनके सामने पलिस्टी ठीक नहीं पाते थे प्रन्तो वो महिलाएं के वो आउरत के वो चकर में है जे वो है जे पाप मेगीरा और वो है जे नास हो गया और उसका है जे बल है जे छीन हो गया तो मेरे प्रियों हम बाइबल से भी देखते हैं कि हमें जवानी के जो भी लासा होता है वो हमें फुक फुक के कदम रखने के योग होता है हमेशा परमिश्वर के बचन और हमेशा आत्मिक्ता में आगे बढ़ने की चलूत होता है जब ऐसा करते हैं तहम है जो सारी चीजों से बचते हैं जैसा कि हम देखते हैं याकुब चार के साथ में करता है इसलिए परमिश्वर के अधीन हो जाओ और सैतान का सामना करो तो वह तुम्हारे पास से भाग निकलेगा और मेरे प्रियों तोस्तों यहां पे बहुत रहस्में बाते हैं कि सैतान की सामना करने के लिए प्रभू करते हैं लेकिन जो जवानी की अभिलासाएं हैं उससे भागने के लिए करते हैं वो बेविचार से पाप से भागने के लिए करते हैं क्योंकि वो बेविचार पाप ये कैसा है जो परमिश्वर से अलग कर देता है लेकिन जब सैतान की सामना करते हैं तब परमिश्वर का सामर्थ हमें जे कार्ज करता है और हम उसे जीत पाते हैं क्योंकि वहां करता है कि वो भाग निकलेगा उसका तु सामना कर तो मेरे प्रियों दोस्तों हम चौठा पॉइंट को देखेंगे और चौठा पॉइंट है याद रखें कि हमारा जीवन कुछ ही पलो का है जे मेरे प्रियों दोस्तों यहां हमेशा के लिए कोई हम सब रहने को नहीं आये हैं एक नए एक सब है यहां से चले जाएंगे क्योंकि हम आप सम का परमिश्वर पिता है जे आयू और समय को निर्धारित किया है तो हम परमिश्वर के बचन से देखते हैं भजन से ही ता एक सो तीन के पद्रा में देखेंगे कि बचन कहता है मनुष्टी की आयू घांस के समान होती है वह आप जो जवानी का दिन है वह एक घांस के समान है जैसी हम घांस को देखते हैं कि वह है जब शुरुवात में बढ़ता है तो गिदम को मलता के साथ हरा भरा खिला हुआ रहता है लेकिन जब वह देखते हैं कि उसका आयू है जब बढ़ता जाता है तो सुखे हुए की तरह सुख जाता है वो ऐसे हम आपका भी जवानी है ता हम आपको जवानी में परमिश्वर पिता को बचन में और उनकी आग्याउं में आगे चलते रहनाएं कि यहां लिखता है कि जो पवन लगते ही ठहर नहीं सकता और न अपने अस्थान से फिर मिलता है और हम आप जब एक बा जब प्रान निकल जाता है सर्यर से जब एक बार छुट जाता है प्रान सर्यर से तो फिर है जे नहीं वापस आता है तो मेरे प्रियों दोस्तों हम एक अगला वचन को देखेंगे याकोब 4 के 14 में कहता है और यह नहीं जानते कि कल क्या होगा सुन तो लो तुम्हारा जीवन ह जान नहीं है हर रहा है क्या तुम तो भाप के समान हो जो थोरे देर दिखाए देती है फिर भूख हो जाता है हमेरे प्रियों सब्सक्रा react 20います время करते हैं कि सून तो लो तुम्हारा जीवन हैं क्या सुसे तो मेरे प्रियों दोस्तों हम आप का जीवन भाप के समान है जैसे भाप निकलता है और वो लोप हो जाता है वो पता नहीं चलता है वैसे हम आपका जीवन भी है हम आपके जीवन में से जब सांस निकल जाता है प्रान निकल जाता है तो हम आपको पता नहीं चलता है जैसा कि हम आयोब के पुछतक पांच में द प्रभु ने हम आपका दीन है जे निक्त कर दिया है और हम आपका महीना भी गीना हुआ है और वो जो लिखा है उससे कोई बदल नहीं सकता है वो एक सीमा ठाराया है और उस सीमा को हम आप पार नहीं कर सकते हैं एक सीकंड भी हम आप पार नहीं कर सकते हैं तो मेरे प्रियों दोस्तों हम आपको उस सीमा की अधीन में ही चलना परता है तो हम आगला देखते हैं आयूब के 14 के 10 में काता है प्रंतु मनुष्य मर जाता और पड़ा रहता है जब उसका प्रांद छूट गया तब वह कहां रह जी मेरे प्रियों दोस्तों यहां हम आपको अश्पष्ट समझने और जानने के जरूःत है कि मनुष्य मर जाता है तो वह जहहां काता हां पड़ा रहता है और उसको कोई हैजे उठांकि अगर इधर उधर करता है तहा भी होता है अ नहीं तो उसको कोई है यह मतलब अपनी आपको उसका पता नहीं है कि हम कहा है क्योंकि उसके अंदर से वो है जे सांस और आत्मा प्रांद निकल जाता है तब यहां काता है तब वो कहां रहा? सारा है जे हम आपका जो भी अंदर अहंकार और घमन्ड है सब मीटी जाते हैं तो मैं आंतिम पॉइंट पच्छना पच्मा पॉइंट को मैं देखूंगा और पच्मा पॉइंट है अपने बनाने वालों को याद रखो हम आपको है जिसर्फ अपने सिर्यजनहार को याद रखना है क्योंकि हम आप कुछ पलों के लिए हैं कुछ समय के लिए हैं यहां हम आप हमेशा के लिए नहीं हैं जितना दिन यहां पे रहते हैं हम आपको उस सिरेजनहार को उस बनाने वाले को परमिश्वर पिता को याद रखना है तो हम लोग देखेंगे बचन से सबोधसक पुछतक बारा ध्याय के एक पद में कहता है कि अपनी जवानी के दिनों में अपनी सिरेजनहार को अस्मरन रख इससे पहले कि बेपत्ति के दिन और वो वर्स आएं जिन में तु कहें कि मेरा मन इन में नहीं लगता हम आपका जितना भी दिन है जवानी का दिन है हमें आप काम कीजिए परिश्रम करने के लिए कोई दिन है कि काम न करें काम करें परिश्रम करें लेकिन सो जो भी है हम सिरेजनहार को याद रखें हम उनके पिछे भागे उनके पिछे चले ताकि है वो अनंत काल तक हमारा प्रियोदोष्टों आपने जीवन में सफलता से जादा परमेश्वर के पीछे दौरें और दूसरा है आत्मिक दोसों के साथ संगहती करें तीसरा है जवानी के अभिलासाओं से भागें और चौठा है आप याद रखें कि जीवन कोजी पलोका है और पच्मा है आपने बनान को प्रषेंवाले को हमेशा यद्यार है अपनी सस्टामेर को हमेशा यादके तो मेरे प्रियम दोस्तों हम आँसा करते हैं कि आज संदेश आपको पसंद आया होगा आज के बचन से आप कुछ सिखे होंगे सब्सक्राइब कर दे ताकि आगी का जो भी हम वीडियो डाले वह आप तक आसानी से पहुंच सके तो दोस्तों आप अपना ख्याल रखिये तब तक हम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक आप सब आपको जाए मसे की गाड़ बलेश यू